आज के इस video में हम एक sentence structure सीखेंगे और बेसिकली ये sentence structure suppose to का है। देखिए Supposed to जो है वो मॉडल वर्ब की कैटेगरी में आता है और Supposed to ke meanings जो होते हैं वो ऑब्लिगेशंस में आते हैं या एक्सपेक्टेशंस में आते हैं, ड्यूटी में आते हैं। यानी अगर आप किसी शख्स से एक्सपेक्ट करते हो कि वो ये काम करे या आपको लगता है ये उसकी ड्यूटी है, ये परफॉर्म करे, या आपको लगता है कि ये obligation है, ये ज़िम्मेदारी है, ये फ़राइज़ है, इसे होना चाहिए, तो फिर आप Supposed to में सेंटेंस बनाएंगे। और Supposed to के कोई उर्दू में पर्टिकुलर मीनिंग नहीं है। कभी-कभी हम उर्दू में इसे उम्मीद के साथ भी बोलते हैं कि मैं उम्मीद करता हूँ आप ये कर लें। कभी-कभी हम चाहिए के सेंस में भी बोलते हैं कि यार आपको ये काम वक्त पर कर लेना चाहिए था, या आप काम ये वक्त पर कर लेते, ठीक है। कभी-कभी हम इसे ऐसे भी बोलते हैं कि आपको ये काम करना है, यानी उर्दू में आपके पास कोई पर्टिकुलर वर्ड्स नहीं है इन सेंटेंस को रिकॉग्नाइज़ करने के, लेकिन आपके माइंड में ये मीनिंग्स होंगे कि आप किसी की ड्यूटी की वजह से बात कर रहे हो Supposed to में, या obligation के लिए, या एक्सपेक्टेशन के लिए, या किसी रिक्वायरमेंट के लिए आप ये बात कर रहे हो, ठीक है। और जब आप इसको बनाओगे तो सब्जेक्ट के बाद आपने इज़ एम आर यूज़ करना है प्रेजेंट के लिए और पास्ट के लिए यूज़ करना है वॉज एंड वर। उसके बाद आएगा Supposed to और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। इस तरीके से आप ये sentences बनाएंगे। कुछ एग्जाम्पल sentences देखते हैं ताकि हमें ये अच्छे से क्लियर हो जाए। For example, you are supposed to do a job here. आपको यहाँ जॉब करनी है या आपको यहाँ जॉब करनी चाहिए, या मैं उम्मीद करता हूँ आप यहाँ जॉब करें। तो आप जब इस तरह का उर्दू में सेंटेंस हो तो आप कहेंगे यू, फिर आ जाएगा आर, उसके बाद आएगा Supposed to, फिर do a job here, verb की फर्स्ट फॉर्म आ गई डू, फिर do a job here, you are supposed to do a job here. एक और सेंटेंस देखें, she is supposed to reach out on time. उससे उम्मीद की जाती है कि वो वक्त पर आ जाए, या उसे यहाँ वक्त पर आना चाहिए, वक्त पर पहुँचना चाहिए, या उसे वक्त पर पहुँचना है। यानी आपको उससे उम्मीद है, एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप कि she is supposed to reach out on time, she is supposed to reach out on time. एक और सेंटेंस देखें, the weather is supposed to be nice today. उम्मीद की जाती है कि आज मौसम अच्छा होगा, आज मौसम अच्छा होना चाहिए, आज मौसम अच्छा होगा। The weather is supposed to be nice today. एक और सेंटेंस देखें, you are not supposed to do this. अब ये नेगेटिव सेंटेंस है, अगर आपको किसी काम के ना होने की उम्मीद हो तब आप इस एम आर के बाद नॉट यूज़ कीजिएगा। You are not supposed to do this, आपसे ये उम्मीद नहीं है कि आप ये करेंगे, या आपको ये काम नहीं करना है, या आपको ये काम नहीं करना चाहिए। You are not supposed to do this. एक और सेंटेंस देखें, I am supposed to join the class today. मुझसे उम्मीद की जाती है मैं आज क्लास ज्वाइन कर लूँ, या मुझे आज क्लास ज्वाइन करना है, या मुझे आज से क्लासेस लेना है। I am supposed to join the class today, यानी obligation आ गई ना कि मुझे आज से क्लास लेना है। I am supposed to join the class today.
एक और सेंटेंस देखें। Children are supposed to get good grades. बच्चों से उम्मीद की जाती है कि वो अच्छे ग्रेड्स लें, या बच्चों को अच्छे ग्रेड्स लेने चाहिए, या बच्चों को अच्छे ग्रेड्स लेना है, यानी बच्चों से उम्मीद की जा रही है, एक्सपेक्टेशन रखी जा रही है कि वो अच्छे ग्रेड्स लें। Children are supposed to get good grades. एक सेंटेंस हम पास में देखते हैं। We were supposed to win this match. हमसे उम्मीद की गई थी हम मैच जीतें, या हमें मैच जीतना था, या हमें मैच जीतना चाहिए था। We were supposed to win this match. Past में बनाएं तो वॉज वर यूज़ कीजिएगा, ठीक है। एक और सेंटेंस देखें। She was supposed to cook food. उससे उम्मीद की गई थी वो खाना पकाए, या उसे खाना पकाना था, या उसे खाना पकाना चाहिए था। She was supposed to cook food. एक और सेंटेंस देखें। He was not supposed to be here. उससे ये उम्मीद नहीं थी कि वो यहाँ होगा, या उसे यहाँ नहीं होना चाहिए था, या उसे यहाँ नहीं होना था। He was not supposed to be here. उससे ये उम्मीद नहीं थी कि वो यहाँ हो। He was not supposed to be here. एक लास्ट सेंटेंस देखें। He was supposed to learn more. उससे उम्मीद थी कि वो और सीखे, उसे और सीखना था, उसे और सीखना चाहिए था। He was supposed to learn more. तो इस तरह के जब सेंटेंसेस हों तब आप Supposed to में बनाइएगा, मीनिंग अपने माइंड में रखिएगा कि हम एक्सपेक्टेशन के लिए, ड्यूटी के लिए, obligation के लिए यूज़ कर रहे हैं, और Supposed to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। अब एक सेंटेंस आप बनाइए। आपसे उम्मीद की जाती है कि आप इंग्लिश सीखें, या आपको इंग्लिश सीखना चाहिए, या आपको इंग्लिश सीखना है। अब आप इसे Supposed to use करके बनाइए और आप बताइए कि आप Supposed to किस तरीके से अपनी लाइफ में ऐड कर रहे हैं और किस तरीके से सेंटेंसेस बनाएंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर share कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिए। Keep staying with us. Thanks for watching.